नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल GOV News में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें। तो दोस्तों आइए जानते हैं आज के मुख्य समाचार। तो दोस्तों पहली बड़ी खबर है, ट्रंप के मध्यस्थता वाले बयान पर भारत का पलटवार, कहा कश्मीर मुद्दे पर तीसरे पक्ष की जरूरत नहीं। जी हां दोस्तों, कश्मीर को लेकर के अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के मध्यस्थता वाले बयान पर भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने करारा जवाब दिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि इस मसले पर किसी तीसरे पक्ष की जरूरत नहीं है। दरअसल कश्मीर पर मध्यस्थता को लेकर के ट्रंप के ताजा बयान के बाद आज बैंकॉक में अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो और भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कड़ी आपत्ति जताई है। विदेश मंत्री ने कहा है कि कश्मीर का मसला द्विपक्षीय है और इसमें किसी तीसरे की मध्यस्थता की जरूरत नहीं है। इस मुलाकात के बारे में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ट्वीट करके कहा है कि अमेरिका के विदेश मंत्री ने क्षेत्रीय मामलों पर विस्तृत वार्ता हुई है, जिसमें से अमेरिकी समकक्ष पोम्पियो आज सुबह स्पष्ट रूप से यह बता दिया है कि यदि कश्मीर पर किसी वार्ता की आवश्यकता हुई तो वह केवल पाकिस्तान के साथ होगी और द्विपक्षीय होगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम की तीसरी किस्त के लिए लागू होगा आधार, वरना नहीं मिलेगा पैसा। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब तक देश में 6 करोड़ 35 लाख किसानों को पहली और दूसरी किस्त के 2-2 हजार रुपए मिल चुके हैं। 1 अगस्त से तीसरी किस्त भेजी जानी थी, लेकिन अब तक कृषि मंत्रालय ने स्पष्ट नहीं किया है कि तीसरी किस्त कितने किसानों को भेजी जाएगी। अब तक जितने किसानों के पास पहली और दूसरी किस्त का पैसा गया है, उनका आधार बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन नहीं हुआ है। यह काम तीसरी किस्त के लिए होगा। खास बात यह है कि जिन लोगों ने पैसा ले लिया है और उसके लिए पात्र नहीं है, सरकार उनसे यह पैसा वापस लेगी। कोशिश ये है कि असली किसानों को ही इसका लाभ मिले। आपको बता दें कि तो इसमें क्या केंद्र सरकार ने पहली और दूसरी किस्त के लिए आधार बायोमेट्रिक लेने में ढील की है? इसके बारे में कृषि मंत्रालय ने अधिकारियों ने जानकारी दी है कि स्कीम की दूसरी किस्त के लिए मंत्रिमंडल के आधार पर कोई अनिवार्य बनाया गया था, लेकिन बाद में इसमें ढील दी गई है। इसके तर्ज पर कहा गया है कि लाभार्थियों के आधार ब्यूरो को प्रमाणित करने के कारण दूसरी किस्त को जारी करने में देरी होगी। इसमें से किसानों को असंतोष बढ़ेगा, इसीलिए आधार शर्त में ढील की गई थी। इस शर्त तीसरी किस्त जारी करने के लिए यह मान्य है। दूसरी किस्त के लिए केवल आधार संख्या को ही अनिवार्य माना गया था। तीसरी किस्त का भुगतान करने से पहले सरकार आंकड़ों को प्रमाणित करने के लिए पर्याप्त कदम उठाएगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि जो जम्मू कश्मीर से है, सरकार ने आर्मी और एयरफोर्स को हाई ऑपरेशन अलर्ट पर रखा है। अब्दुल्ला बोले कुछ अलग होने वाला है। जी हां दोस्तों, कश्मीर घाटी में अतिरिक्त सैनिकों की तैनाती से हलचल मची हुई है। इस बीच घाटी में मौजूदा हालात के मद्देनजर सरकार ने आर्मी और एयरफोर्स को हाई ऑपरेशन अलर्ट पर रखा है। आपको बता दें कि कश्मीर घाटी में सीआरपीएफ और अन्य पैरामिलिट्री जवानों की तेजी से तैनाती के लिए सरकार ने C-17 समेत भारतीय वायुसेना के विमानों की भी सेवा में लगा रखा है। जवानों की बड़ी संख्या में और इतनी तेजी से की जा रही है कि तैनाती को लेकर के पाकिस्तान की तरफ से भी बयानबाजी हुई है। कश्मीर में सुरक्षा बलों की 280 से अधिक कंपनियां तैनात की गई हैं। अधिकारी सूत्रों के मुताबिक सुरक्षा बलों को शहर के अतिरिक्त संवेदनशील इलाकों और घाटी के अन्य जगहों पर तैनाती की जा रही है। इसके अधिकतर सीआरपीएफ कर्मी ही मौजूद रहेंगे। सूत्रों का कहना है कि इस तरह अचानक 250 से अधिक कंपनियों को देर शाम तैनात किए जाने का कोई कारण नहीं दिया गया है। उन्होंने कहा है कि शहर में प्रवेश और बाहर निकलने के सभी रास्तों को केंद्रीय सशस्त्र अर्धसैनिक बलों को सौंप दिया गया है। वहीं गृह मंत्रालय ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में बलों की तैनाती आंतरिक सुरक्षा स्थिति पर आधारित है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि pnb ग्राहकों के लिए झटका, एफडी पर अब मिलेगा कम ब्याज। जी हां दोस्तों, अगर आप पंजाब नेशनल बैंक के ग्राहक हैं तो आपके लिए बहुत बुरी खबर है। दरअसल पंजाब नेशनल बैंक ने फिक्स डिपॉजिट पर ब्याज दरों में कटौती कर दी है। बैंक के इस फैसले से उन ग्राहकों को झटका लगेगा जो फिक्स डिपॉजिट को निवेश कर बेहतर विकल्प मानते हैं। तो आइए जानते हैं बैंक ने ब्याज दरों की कितनी कटौती की है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि पंजाब नेशनल बैंक ने फिक्स डिपॉजिट की ब्याज दरों में 0.50% की कटौती की है। बैंक की वेबसाइट के मुताबिक 7 से 14 दिनों के बीच यानी कि 15 से 29 दिन की मैच्योरिटी अवधि के लिए ब्याज दर 5% कर दी गई है। इससे पहले यह ब्याज दरों के लिए 5.50% थी। वहीं सीनियर सिटीजन के लिए इस अवधि की ब्याज दर 5.50% कर दी गई है। इस ब्याज दर 2 करोड़ रुपए तक निवेश पर लागू होगा। पंजाब नेशनल बैंक की नई ब्याज दर बीते 1 अगस्त से लागू हो चुकी है। आसान भाषा में समझे तो अगर आप 1 अगस्त से पंजाब नेशनल बैंक के फिक्स डिपॉजिट के जरिए निवेश करने जा रहे हैं तो आपके पहले यह मुकाबले मतलब 0.50% कम ब्याज आपको मिलेगा। इससे पहले जुलाई में भी पंजाब नेशनल बैंक ने फिक्स डिपॉजिट की ब्याज दरों में कटौती की थी।